जोहार सभी साथियों का स्वागत है आप सबका आज की वीडियो में। अब देखिए, बहुत सारे दोस्त लगातार कॉल मैसेज करते हैं और वही पूछ रहे हैं कि आगे क्या करना है, तो इसका कोई सटीक जवाब मेरे पास भी नहीं है, ठीक है, कि आगे क्या करना है। अभी इंतज़ार कर सकते हैं। अगर आपने रेलवे का वैकेंसी डाला है, अगर आपने अप्लाई किया है तो रेलवे का तैयारी करिए, अच्छे से करिए, होना नहीं होना बात की बात है। उसके बाद देखते हैं, हो सकता है झारखंड सरकार का हृदय परिवर्तन हो, होपफुल रहने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है। हो सकता है हृदय परिवर्तन हो और वो छात्रों के लिए काम करे, ठीक है, कुछ वैकेंसीज वगैरह दे आने वाले टाइम पे, उम्मीद कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल अभी झारखंड का कोई तैयारी फ़िलहाल अभी मत करिए, जब वैकेंसी आएगा तब देखा जाएगा। अभी रेलवे की वैकेंसी आप सबने डाली होगी, ठीक है, फिर बहुत सारे लोगों ने बीपीएससी डाला होगा, बहुत सारे लोगों ने बिहार का एक इंटर लेवल का वैकेंसी आया था उसको डाला होगा, कोर्ट का वैकेंसी आप लोगों ने डाला होगा, तो वो सब चीज़ की तैयारी करिए। वैकेंसीज बहुत सारी थी, इसलिए मैं लगातार वीडियोस में बोलता हूँ, जहाँ जहाँ आपकी एलिजिबिलिटी है, जहाँ आप एलिजिबल हैं, उन उन फॉर्म को अप्लाई ज़रूर करिए, ठीक है। होना नहीं होना आप उसकी तैयारी करेंगे नहीं करेंगे बात की बात है, जब वैकेंसी आए है तो अप्लाई कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि आपको पता ही है क्या सीन रहता है सरकारी नौकरी को लेकर के, काफ़ी समय लग जाता है, तो कब कौन सा एग्ज़ाम का तैयारी आपको मजबूरी में करना पड़ जाए किसी को नहीं पता, ठीक है। तो अभी भी जो लोग फ्रेशर्स हैं इस बात का ध्यान दीजिएगा, आप जहाँ एलिजिबल हैं बैंकिंग सेक्टर छोड़ करके, क्योंकि बैंकिंग की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तभी आप, आप फॉर्म भरिए, अदरवाइज़ इधर जो जनरल फॉर्म होता है उस सब अप्लाई किया करिए, ठीक है। बात पॉलिटिकली करेंगे क्योंकि अभी तो कोई वैकेंसीज वगैरह है नहीं, जब वैकेंसीज होगा तो हम लोग पढ़ाई की बात भी करेंगे, लेकिन अभी तो बात पॉलिटिकल ही होगा। और बहुत सारे जो राजनीति के विश्लेषक हैं ये बता रहे हैं कि जेएलकेएम का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, जो कि है भी। पहली बार अगर कोई पार्टी चुनाव लड़ रही है और 10 लाख के करीब इस पार्टी ने वोट लाया है तो परफॉर्मेंस अच्छा बोला ही जाएगा। लेकिन अगली स्टेटमेंट में वो बोलते हैं कि ये आजसू को रिप्लेस कर देगी, तो इस बात में मुझे सच्चाई बिल्कुल भी नहीं लगता है, इसमें कोई, इस बात में कोई दम नहीं है। आजसू को रिप्लेस कर देना ये कभी पॉसिबल नहीं हो सकता है। मैं फ्यूचर आपको बता दे रहा हूँ कि jayrammahto की पार्टी का फ्यूचर क्या होगा और आजसू का फ्यूचर क्या होगा। ये दोनों महतो बेस्ड पार्टी है, इसमें तो कोई संशय नहीं है। आजसू भी शुद्ध रूप से महतो पॉलिटिक्स ही कर रही थी, जेएलकेएम भी महतो पॉलिटिक्स कर रहे हैं, और इनके कोर वोटर्स जो हैं वो झारखंड के 15% महतो समाज के लोग हैं, कुड़मी समाज के लोग हैं। लेकिन पहले क्या था, ये 15% जो थे जब एक होकर के वोट करते थे तो इनकी वैल्यू थी, लेकिन अब ये 15% वोट क्या है, कुछ वोट आजसू को मिलेगा, कुछ ज़्यादा वोट जेएलकेएम को मिलेगा, कुछ वोट jmm को भी मिलता है महतो समाज का, इसमें तो कोई संशय किसी को नहीं है। तो अब इनका वोट जो हो जाएगा वो डिवाइड होगा, ठीक है। और जब वोट डिवाइड होता है किसी भी समाज का, तो उस समाज का जो राजनीतिक इम्पोर्टेंस होता है, पॉलिटिकल उनकी जो ताकत होती है वो कमज़ोर होती है। इस बार के चुनाव में आपने इस चीज़ को फील किया ही होगा, और 2029 में ये और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा और बेहतर तरीके से आपको ये चीज़ें दिखेंगी ग्राउंड पर।
अब बहुत सारे सीट पे आपने देखा होगा कि jmm ने भी महतो कैंडिडेट दिया है, bjp ने भी महतो कैंडिडेट ही दिया है और जेएलकेएम ने भी महतो कैंडिडेट दिया है, क्योंकि आबादी है वहाँ महतो की, तो तीनों के तीनों कैंडिडेट महतो हैं। तो आने वाले टाइम पे क्या होगा, जेएलकेएम महतो कैंडिडेट देगी, उसके अपोजिशन में आपका jmm भी महतो कैंडिडेट ही देगी, और हो सकता है bjp वहाँ पे महतो कैंडिडेट ना दे करके कोई और कैंडिडेट दे दे किसी और जात का, और वो जीत भी जाए। तो ये चीज़ आपको आने वाले भविष्य में बिल्कुल होता हुआ दिखाई देगा। तो जेएलकेएम मजबूत हुई है, जाहिर तौर पे मजबूत हुई है, लेकिन अपनों के कंधों पे ही पैर रख करके ये पार्टी खड़ी हुई है। और अपना अपना बोले तो महतो, उसने jmm को कमज़ोर नहीं किया, ना ही कांग्रेस को कमज़ोर किया, ना ही bjp को कमज़ोर किया, जिसको कि बाहरी पार्टी लोग बोलते हैं। कमज़ोर किसको किया, जो कि झारखंड की ही पार्टी थी आज से, उसको कमज़ोर किया है। और इन दोनों का ही बैटल झारखंड में चलता रहेगा, कभी ये इसका वोट काटेंगे, कभी ये इसका वोट काटेंगे, दोनों वोट कटुआ बन करके रह जाएंगे और दोनों का राजनीतिक महत्व भी धीरे धीरे शून्य होता चला जाएगा। कभी एक दो सीट ये जीत जाएंगे जेएलकेएम वाले, कभी एक दो सीट सुदेश महतो की पार्टी जीती जाएगी। इससे ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला है। जो लोग बोलते हैं कि जिन सीटों पर जेएलकेएम सेकंड नंबर पे रहा है वहाँ अगली बार जीत जाएंगे, तो ऐसे लोगों के लिए दो मिनट का साइलेंस, ठीक है, दो मिनट का साइलेंस उन लोगों के लिए जिनको ऐसा लगता है। ये कभी नहीं हो सकता है, क्योंकि बिल्कुल सच्चाई है, चाहे जेएलकेएम हो, आजसू हो, ये महतो बेस्ड पार्टी है, आपका कोर वोटर महतो है और मैक्सिमम वही लोग आपको वोट करेंगे। और अब स्थिति चेंज होगी, अब जो है वो सिचुएशन चेंज होगा। अभी क्या था, अभी आपने चुनाव जीता डुमरी से, आप रील्स बनाते थे, आप सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा एक्टिव थे, यूट्यूब पे आपका काफ़ी बोलबाला था, पचहत्तर को आपके फॉलोअर्स, मतलब आपके समर्थक ने ही यूट्यूब चैनल बना के रखा है, व्हाट्सएप पेज बना के रखा है, हर जगह आपका चर्चा था, आपके पास जवाबदेही नहीं थी। लेकिन अब जब पाँच साल के बाद आप ग्राउंड पर जाइएगा वोट मांगने, तो आपको रिपोर्ट कार्ड लेके जाना होगा कि डुमरी में क्या काम कर दिया आपने, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी होती है। अब तो आपको लोग जवाब आपसे जवाब तलब करेंगे ना कि विस्थापन को लेकर के आपने क्या झंडे गाड़े, ठीक है, उन्नीस सौ बत्तीस को लेकर के आप कितनी बार विधानसभा में आप गरजे, और तमाम तरह के सवाल जवाब आपसे होंगे, एज अ विधायक आपने क्या परफॉर्म किया, तो वो सब भी फैक्टर बनता है और उसके कारण से भी वोट कटता है, और अच्छा काम करेंगे तो वोट बढ़ेगा भी, ठीक है। तो बहुत सारे नेता आए और चले गए, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि राजनीति में कोई भी चीज़ फिक्स नहीं होता है, उतार चढ़ाव इसमें लगा रहता है, और थोड़ा सा भी परफॉर्मेंस ख़राब हुआ तो गिरावट बहुत तेज़ी से होती है। bjp पिछली बार 2019 में टोटल 50 लाख के आसपास वोट bjp लेकर के आई थी, और इस बार आश्चर्य लग रहा है देख करके, इस बार 59 लाख वोट bjp लेकर के आई है। वोट शेयर bjp का बढ़ा है।
सीटें घट गई। सीटें घटने का कारण आप सबको भी पता है कि बहुत सीटों पर बहुत हैवी डैमेज जेएलकेएम पार्टी ने किया है। और कांग्रेस, jmm, आरजेडी, ये सारी पार्टियां अब jayrammahto जी से उम्मीद करेंगी कि आप इसी तरीके से चुनाव लड़िए, आप इक्यासी की इक्यासी विधानसभा सीटों पर अपना कैंडिडेट दीजिए, खड़ा करिए और हम लोगों का हेल्प करिए। अगर आपके पास कैंडिडेट उतारने के लिए पैसा कोड़ी कम पड़ रहा है तो हम लोग अपना खजाना आपको ट्रांसफ़र करेंगे, जितना पैसा चाहिए होगा देंगे, ठीक है। वो सारा चीज़ हेल्प किया जाएगा और इनको बोला जाएगा कि आप चुनाव लड़ते रहिए, बहुत ज़्यादा आपको दिमाग नहीं लगाना है, बस चुनाव लड़ते रहो, बाकी हम लोग देख लेंगे, ठीक है। और ये इस तरीके से हेल्प jmm कांग्रेस को करते ही रहेंगे। अब बहुत सारे लोगों को बुरा लगेगा सुन करके कि ऐसी कोई बात है नहीं, लेकिन बात एक्चुअल में यही है और यही आगे होगा भी, ठीक है ना। आरजेडी छः लाख वोट लेकर के आई है इस बार, और ये कहीं ना कहीं खतरे की घंटी jmm के लिए भी है, क्योंकि आरजेडी जितना यहाँ मजबूत होगी, आरजेडी यहाँ जितना मजबूत होगी उतना ये दबाव jmm पे बनाएगी। और एक बार आरजेडी और कांग्रेस यहाँ मजबूत हो गए ना, तो मुस्लिम वोट तुरंत शिफ्ट हो जाएगा आरजेडी और कांग्रेस की तरफ, वो jmm को छोड़ देंगे। ये बिल्कुल हकीकत बात आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक है। आजसू छः लाख बत्तीस हज़ार वोट लेकर के आई थी, छः लाख बत्तीस हज़ार, और जेएलकेएम दस लाख, ये चार लाख का गैप है। अगली बार हो सकता है कि ग्यारह बारह लाख वोट जेएलकेएम ले आए और ये चार लाख लाए, लेकिन इससे ज़्यादा नीचे नहीं गिरेगा वोट। मैं फिर से आपको बोल दे रहा हूँ, ये इसका वोट काटेंगे, वो इसका काटेंगे और यही चलता रहेगा। jmm ने इकतालीस लाख वोट लाया था, आप कंपेयर कर लीजिए, bjp का साठ लाख के करीब है, फिफ्टी नाइन लाख, और जे jmm forty one lakh है, ठीक है। तो बहुत अजीब समीकरण झारखंड में बनता है, कौन किसको वोट कर देता है नहीं करता है, कुछ समझ में यहाँ पे नहीं आता है, ठीक है ना। लेकिन इस बार जो भी चुनाव हुआ है उसमें सिर्फ एक चीज़ समझ में आया है कि jayrammahto की पार्टी जेएलकेएम ने अपने ही समाज के लोगों को कमज़ोर किया है और जो धाक महतो कम्युनिटी की थी उसको भी कमज़ोर करने का काम किया है। और जैसे जैसे ये बात फैलेगी, जैसे जैसे ये बात ग्राउंड तक जाएगा कि अब महतो वोट डिवाइड हो जाता है, आधा इधर आधा उधर आधा इधर जाता है, तो ऑटोमेटिक है राजनीतिक इंपॉर्टेंस आपका कम होता चला जाएगा। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा। और बाकी जितने स्टूडेंट हैं, मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा आप सबसे कि अब जो भी था, जो होना था हो गया है, थोड़ा बहुत भरोसा हम लोग को इस सरकार पे करना है, करेंगे आगे। लेकिन फ़िलहाल जो रेलवे की वैकेंसीज थी, अगर आप लोगों ने फॉर्म भरा है, आप ये मत सोचिए कि आपका सिलेक्शन होगा नहीं होगा। मैथ्स बनाइए, रीजनिंग बनाइए, थोड़ा टच में रहिए। अचानक से कोई वैकेंसी अगर बिहार में या झारखंड में आती है तो वो अब जो लोग मैथ्स बना रहे हैं, रीजनिंग बना रहे हैं, उनको बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगा। और अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है, आप क्या करिएगा।
अब jayrammahto ने बोला कि सब बड़े बड़े सपने देखो, विधायक बनो, तो भाई हर कोई महतो कम्युनिटी से नहीं आता है, बहुत सारी कम्युनिटी के लोग झारखंड में हैं और हर किसी के पास ये आशीर्वाद नहीं है कि हमारे कम्युनिटी के लोग पंद्रह परसेंट झारखंड में हैं और हम विधायक बन जाएंगे, इतना आसान नहीं है, ठीक है। तो ये सपने देखने का हक, अ, कुछ लोगों को ही है। तो आप फालतू में सपने अपने मत देखिए विधायक बनने के। अ, स्टूडेंट हैं, अगर आप बिल्कुल ऊब चुके हैं, बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है, तो कुछ स्वरोजगार करिए। ऑप्शन तो jmm ने दिया ही था आपको, भाजपा ने भी ऑप्शन दिया था पहले, तो वही कुछ स्वर-, स्वरोजगार कर सकते हैं और स्वरोजगार में करने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है, ठीक ठाक पैसा आप कमा सकते हैं। अदरवाइज़ थोड़ा और समय देना चाहते हैं तो फिर रेलवे और इन सब एग्ज़ाम्स की तैयारी करिए, अच्छे से करिए, इसका फ़ायदा आपको आगे किसी न किसी एग्ज़ाम में मिल जाएगा। बाकी जो है सो है, क्या इस पर बोला जाए। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जोहार आप सभी को।